Hello friends, welcome to Smart nokari. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को जिसे आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सीधा विषय। जी हाँ दोस्तों, राहुल गांधी ने केंद्र सरकार में जो है निशाना साधते हुए कहा है कि सस्ते क्रूड ऑयल पर जो है उन्होंने पूछा है कि अभी भी भारत में जो है 69 यानी कि उनहत्तर रुपये में जो है petrol क्यों है, क्योंकि बाकी देशों में जो है petrol के दाम गिर रहे हैं, लेकिन भारत में जो है अभी भी GST वगैरह लगा के जो है petrol के दाम काफ़ी ज़्यादा हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश से अगली खबर है। जी हाँ, शिवराज की जो है शिवराज सिंह चौहान की जो है मंत्रिमंडल ने जो है शपथ ले ली। जी हाँ दोस्तों, पहले ही कैबिनेट में जो है उन्होंने जितना भी कमलनाथ के जो फैसले थे उन्हें को पलट दिया। जी हाँ दोस्तों, अब मंत्रियों को जो है बांटे हैं काम और अभी तक जो है मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य मंत्रालय नहीं था, लेकिन अब से जो है स्वास्थ्य मंत्रालय भी वहाँ स्थापित हो गया है। अब जल्दी ही वहाँ पे कोरोना वायरस के ऊपर जो है लगाम लगा दी जाएगी। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, यूएस ने जो है यानी यूनाइटेड नेशन यानी कि अमेरिका ने जो है दावा किया है कि जमाखोरी कर ऊंचे दामों पर भारत व यूरोप को पीपीई बेच रहा है चीन। जी हाँ दोस्तों, इस समय चीन पर पूरे देश जो है भड़के हुए हैं और सभी लोग का जो है ये आरोप है कि चीन ने जो है जानबूझकर ये कोरोना वायरस फैलाया है और इसके अंतर्गत वो अपने जो है जमाखोरी करके जो है सामानों को ऊंचे दामों पर बेच रहा है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, इलाहाबाद के विश्वविद्यालय, जी हाँ दोस्तों, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के जो प्रोफेसर हैं शाहिद, उन्हें भी जो है कोरोना पॉजिटिव जो है कि संदिग्ध में जो है पाया गया है और उनको और मौलाना साद जो है दोनों में जो है क्या फ़र्क है, इस प्रकार की जो है सोशल मीडिया पे जो है खबरें फैल रही हैं कि मंगलवार को जो है शाहगंज पुलिस ने जो है सात विदेशियों समेत सत्रह को जो है गिरफ्तार किया। इसके अलावा करेली पुलिस ने नौ विदेशी समेत बारह लोगों को गिरफ्तार किया। वहीं शिवकुटी पुलिस ने प्रोफेसर शाहिद को भी गिरफ्तार किया। प्रयागराज पुलिस की ओर से अब तक तीस लोगों को जो है गिरफ्तार कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, ये शाहिद जो हैं ये वही हैं जो तबलीगी जमात में जो है शामिल हुए थे। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर बहुत ही बड़ी है क्योंकि सैफ अली खान बोले देश प्रेमी साबित करने की होड़ लगी है। जी हाँ दोस्तों, इस समय जो है चारों तरफ जो है माहौल बना है हिंदू मुस्लिम खिलाफ, तो इसी बीच में जो है शाहिद जो है सैफ अली खान ने कहा है कि इस समय देश में सभी लोग बस ये है कि देशभक्ति साबित करने की जैसे होड़ लगी है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है सामने से, वो ये आ रही है कि मेडागास्कर के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने जो है एक हर्बल टी जो है लॉन्च किया है। उनका ये दावा है कि ये टी यानी कि इस चाय पीने से जो है कोरोना वायरस जो है ख़त्म हो जाएगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, कोरोना से ही अगली खबर आ रही है कि रैपिड टेस्ट के वे किट पर क्यों लगी रोक, जानिए आईसीएमआर ने क्या कहा है। जी हाँ दोस्तों, जो रैपिड टेस्ट है उसके ऊपर जो है आईसीएमआर ने जो है रोक लगा दी। आज जानते हैं इसके हाईलाइट्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आईसीएमआर ने कोरोना के रैपिड टेस्ट किट के प्रयोग पर जो है रोक लगाई है। आईसीएमआर ने कहा है कि पॉजिटिव सैंपल्स के वेरिएशन ज़्यादा, इसलिए रोक लगाई। अगले दो दिनों में आईसीएमआर के आठ इंस्टीट्यूट फील्ड में करेंगे इस किट का परीक्षण। राजस्थान और पश्चिम बंगाल ने रैपिड टेस्ट किए पर उठाए थे सवाल।
तब से जो है इसके ऊपर जो है बैन लगा दिया गया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, दुबई में मौजूद सोनू निगम जो एक सिंगर है, उनके खिलाफ जो है सोशल मीडिया पे काफ़ी जो है अफवाहें उड़ रही है, जिसके चलते उन्हें कहा गया है कि गिरफ्तार किया जाए, ऐसा लोग जो है उनके खिलाफ कह रहे हैं। और अगली खबर की तरफ चलते हैं, बीजेपी में सिंधिया युग। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह की चौहान की जो सरकार बनी उसमें सिंधिया जी हाँ दोस्तों जो जो है बहुत बड़ा योगदान किए हैं और उनके कोटे से जो है दो जन को मंत्री भी बना दिया गया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार ने कहा है कि जितने भी तमाम मजदूर भाई बहन हैं जो अपने अपने गांव जाना चाहते हैं, यानी कि जो शहरों में फंसे हुए हैं, उन तमाम लोगों को जल्द ही जी हाँ दोस्तों राहत दी जाएगी और जल्द ही जो है उनके निकालने की जी हाँ व्यवस्था की जाएगी। बहुत ही जल्द आपको जो है बसों के माध्यम से जी हाँ दोस्तों तमाम लोगों को जो है उनके घरों पर पहुँचा दिया जाएगा। ये खबर आ रही है जी हाँ दोस्तों उत्तर प्रदेश से, क्योंकि सबसे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो है तीन सौ बसें चलाकर राजस्थान के कोटा शहर से जो है तमाम बच्चों को जो है निकाल रहे हैं उत्तर प्रदेश। तभी से जो है सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों में ये होड़ लगी है कि वो अपने राज्य के तमाम लोग जो मजदूर हैं, जो शिक्षक हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उन सभी लोगों को जो है अलग-अलग राज्यों से जो है निकाल कर अपने अपने राज्यों में लाना चाहते हैं। लेकिन फिलहाल इस समय लॉकडाउन का माहौल है और सरकार ने कहा है जब तक वो परमिशन नहीं देती तब तक कोई भी राज्य जो है इस प्रकार की जो है घटना को अंजाम नहीं दे सकता। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, पालघर से जो अगली खबर है, सबसे बड़ी खबर कि पालघर में जो मॉब लिंचिंग हुआ है जिसमें दो साधुओं और एक ड्राइवर की हत्या कर दी गई है, उसकी जो है मामला जो है तूल पकड़ते हुए दिखाई दे रहा है। केंद्र सरकार ने साफ साफ जो है जवाब मांगा है कि जल्दी इसके ऊपर सीबीआई जाँच होनी चाहिए। जी हाँ, और सीबीआई जांच के बाद जो है इनके ऊपर तमाम लोगों के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। फिलहाल आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अभी तक जो है सौ लोगों को पुलिस की कस्टडी में रखा गया है इस पालघर मॉब लिंचिंग के कारण। अगली खबर की तरफ चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने जो है कहा है कि सभी के खाते में जो है दो दो हज़ार रुपये डाल दिए गए हैं, लेकिन अगर अभी तक आपके खाते में पैसे नहीं आए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर अभी तक आपने जनधन खाता नहीं खुलवाया तो आप किसी भी नज़दीकी बैंक शाखा में जाकर जनधन खाता खुलवा सकते हैं, लेकिन आपको सोशल डिस्टेंसिंग का जो है पालन करना होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का पहला सवाल है। जी हाँ दोस्तों, ये हमने जो है कॉन्टेस्ट स्टार्ट किया आप सभी लोगों के लिए, जो भी जी हाँ दोस्तों पांच हम ऐसे लोगों को जो है चुनेंगे कमेंट के माध्यम से, जो भी इनका जो है आंसर सही देंगे उनको जो है उनके खाते में पेटीएम के माध्यम से या फ़ोनपे के माध्यम से या गूगल पे के माध्यम से एक एक हज़ार रुपये जो है उनके खाते में जमा करेंगे। तो जानते हैं आज का पहला क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, भारत में, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, भारत में सबसे पहले कोरोना का जो मरीज़ था वो किस राज्य में पाया गया था? तो इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट कर सकें।